साहिबगंज में जो हिंसा हुई है और जो बजरंगबली की प्रतिमा खंडित की गई, इन दोनों मामलों पर हम बात करेंगे। स्थानीय विधायक हैं, BJP के वरिष्ठ विधायक हैं अनंत ओझा जी। अनंत ओझा जी, एक एक एफआईआर तो दोनों मामले में दर्ज हुआ है, लेकिन कई लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ हो रहा है। उनके परिजन थाने के बाहर खड़े हैं, हंगामा कर रहे हैं कि हम लोग तो निर्दोष हैं, हमारे बच्चों को फंसाने की कोशिश हो रही है, पत्थरबाजी तो दूसरे पक्ष के लोगों ने की, एक तरफा कार्रवाई हो रही है।
देखिए, इसीलिए हमने दो दिन पूर्व राज्य के गृह सचिव को पत्र लिख करके और साहेबगंज को अशांत करने का जो सुनियोजित साजिश चल रहा था, इसको लेकर के कुछ स्तरीय जांच कराने की हमने मांग की है। और जिस प्रकार से एक अप्रैल को चैती दुर्गा पूजा के विसर्जन जुलूस में योजनाबद्ध तरीके से एक यहाँ मोहल्ला है, साहेबगंज नगर में एक मोहल्ला है बरतल्ला के पहले, उस मोहल्ला में अचानक विसर्जन जुलूस के ऊपर जिला प्रशासन के बड़ी अधिकारियों के उपस्थिति में अचानक पथराव किया गया और उस पथराव के कारण यहाँ के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, कई पुलिसकर्मी, कई श्रद्धालु, यहाँ तक कि जुलूस में जो महिलाएं थी वो सब लोग चोटिल हुआ और ये सब प्रशासन के आंख के सामने हुआ, सब लोगों ने देखा। शायद अगर उस दिन जो अराजक तत्व है, अराजक तत्वों पर शासन कार्रवाई कर दिया होता तो पुनः दोबारा एक अशांत करने का दूसरी घटना, एक प्रतिमा को खंडित करने की घटना नहीं होती। और इसलिए साहेबगंज के लोग शांति प्रिय लोग हैं, शांत प्रवृत्ति के हैं। प्रशासन अराजक तत्वों को गिरफ्तार करे, इसको सेकुलरवाद के चश्मे से देखने का काम न करे। और मैंने जिला शासन के सभी बड़े अधिकारियों को कहा है कि आप इसकी अच्छे तरीके से जांच करिए। जिन लोगों ने अराजकता फैला करके और धार्मिक भावना को आघात करने का कृत्य किया, ऐसे लोग सभी आपके आंख के सामने हैं, ऐसे लोग को चिन्हित करके और उस पर कार्रवाई करिए।
आपको भी लग रहा है कि पुलिस एक तरफा कार्रवाई कर रही है, जो लोग जुलूस में शामिल थे उनको पकड़ा जा रहा है, आपको ये लगता है कि पत्थरबाजी विशेष समुदाय के लोगों ने की है?
नहीं नहीं, ये मुझे नहीं लगता है। जिला शासन के सारे अधिकारी है, डीएस एसडीपीओ खुद चोटिल हुए हैं। वहाँ सब लोग को मालूम है कि जुलूस लेकर के जा रहा था, जुलूस के ऊपर घरों से पथराव हुआ है, उसके सारे वीडियो फुटेज है, ये सारी घटनाएं है। जब दोषी को धार्मिक चश्मे से देखना शासन काम करेगा तो निश्चित रूप से इस प्रकार के अंदर में लोगों में अविश्वास पैदा होगा और उनके अंदर भय का वातावरण बनेगा। इसलिए मैं पुनः आपके माध्यम से भी हो, ऐसे मैंने राज्य के गृह सचिव को भी भेजा है, यहाँ के जिला शासन के जो हमारे बड़े अधिकारी है सभी को कहा है कि इसको राजनीतिक चश्मे से या किसी दबाव का न करें, जो अराजक तत्व है उसको चिन्हित करिए और चिन्हित करके उस पर कार्रवाई करिए।
आपका कहना है कि सिर्फ जो जुलूस में शामिल लोग थे उनको इसलिए निशाना बनाया जा रहा है, उन लोगों को इसलिए पकड़ा जा रहा था कि एक विशेष समुदाय को खुश किया जा सके।
ये तो अब तो हम क्या बोलेंगे, आज सुबह सुबह से मोहल्ला का सारे लोग आकर के बोलते जा रहे हैं, लोग महिलाएं बोल रही हैं कि मेरे साथ दुर्व्यवहार हुआ है, और उसके परिजन आकर के बता रहे हैं कि न मेरा बेटा जुलूस में तो सही में शामिल था, लेकिन इस प्रकार के किसी घटना में नहीं था। तो ये अनुसंधान का विषय है, इसलिए कहा मैंने कि उस घटना में जो लोग शामिल थे, प्रशासन जिन लोगों ने पत्थरबाजी किया, जिन लोगों ने शहर की शांति को भंग करने का काम किया, जिन लोगों ने पुलिस पदाधिकारियों के ऊपर पत्थर मारे, ऐसे लोगों को चिन्हित करके और कठोरता से कार्रवाई करे।
इधर तो फ्लैग मार्च निकाला जा रहा है शांति बहाली के लिए।
ठीक है, यह प्रशासन का अपना रूटीन काम है, ये करते रहना चाहिए, लेकिन शहर के लोग यहाँ का मनपसंद लोग है, यहाँ शांति चाहते हैं और हम चाहते हैं कि तंत्र, सरकारें आती है जाती है, लेकिन जो तंत्र है वो तंत्र चलता रहता है बिना किसी पक्षपात के, बिना किसी पूर्वाग्रह के। जो जिन लोगों ने अराजकता फैलाया है, यह विश्वास मैंने जिला शासन के अधिकारियों को भी कहा है कि आप इस प्रकार की अराजकता न होने दें। आपकी आंखों के सामने जिन लोगों ने पत्थर मारे हैं, जिन लोगों ने धार्मिक भावना का आघात किया, वैसे लोगों पर कार्रवाई करिए।
आखिरी सवाल, अगर जो लोग घटना में शामिल हैं, जैसे आप कह रहे हैं उनको नहीं पकड़ा जा रहा है, वो विशेष समुदाय से आप लोग आरोप लगा रहे हैं, अगर उन लोगों को नहीं पकड़ा गया तो BJP का क्या कदम होगा?
नहीं नहीं, लोकतंत्र है, लोकतंत्र में जब व्यवस्था पर बैठे हुए लोगों का आवाज़ नहीं सुनी जाएगी तो स्वाभाविक है कि वो लोकतांत्रिक तरीके से जो अपना जो भी मर्यादाएं हैं उन मर्यादाओं का साथ करेगा। अभी तो हमारी प्राथमिकता, एकमात्र प्राथमिकता है कि शहर की शांति व्यवस्था बहाल रहे, शहर में लोग अपना जीवन दिनचर्या कायम करें और लोग शांति के साथ जिस प्रकार से शहर चलता था उस व्यवस्था के साथ शहर अपना चलता रहे, यह हमारी शांति व्यवस्था करना हमारी प्राथमिकता है। लेकिन अराजक तत्वों पर अगर शासन ने कार्रवाई नहीं किया तो हर वो रास्ता जो लोकतांत्रिक तरीके से जाता है उसको लेकर के हम लोग आने वाले समय में करेंगे। और यह चूँकि क्षेत्र माननीय इस जिला से माननीय मुख्यमंत्री जी भी आते हैं, यहाँ से संसदीय कार्य मंत्री और ग्रामीण विकास मंत्री भी आते हैं। घटना के बाद भी आज तक सरकार के कोई नुमाइंदे आ करके साहेबगंज, चूँकि मुख्यमंत्री जी का भी जिला है ये, और शासन का इकबाल इस प्रकार के कृत्यों से निश्चित रूप से इकबाल समाप्त होगा। इसलिए मैंने खुला अपील किया है कि ऐसे लोगों पर शासन कार्रवाई करे।
अच्छा, हनुमान जयंती है कल, क्या आपकी मांग होगी? पहली बार तो पत्थरबाजी हो गई दुर्गा प्रतिमा विसर्जन जुलूस यात्रा में, क्या आपकी मांग होगी कि हनुमान जयंती पर भी जुलूस निकाली जाए?
नहीं नहीं, ये तो निकालते ही हैं लोग, जो सामान्य दैनिक भक्तगण है वो करते भी है। प्रशासन सुरक्षा देना प्रशासन का जिम्मेवारी होता है और सब मिलजुल कर करते भी है। इस विसर्जन में भी जो घटनाएं एक तारीख को कह सकते हैं कि अप्राकृतिक घटना घटी यहाँ, उस घटना के दिन भी शहर के समाज के सभी समूह के लोगों ने मिलकर के भागीदारी निभाया था। लेकिन कुछ खास मोहल्ले में जहाँ पिछले बार भी लोगों ने अराजकता फैलाई थी, मोहल्लों ने जानबूझ करके कुछ अराजक तत्वों ने साहेबगंज की शांति को भंग करने का काम किया है। इसलिए मेरा आपके माध्यम से भी बार बार हमारा आग्रह है कि ऐसे अराजक तत्व जिन्होंने पुलिसकर्मियों पर पत्थर मारे, जिन्होंने श्रद्धालुओं पर पत्थर मारे, शासन अगर कार्रवाई कर देगा तो उसका इकबाल बना रहेगा।
मतलब इस बार भी जुलूस निकाली जाएगी हनुमान जयंती पर?
नहीं नहीं, ये तो जो सामान्य समाज संगठन के लोग निकालते हैं वो तो दैनंदिनी क्रिया में निकालते हैं और जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन उसकी सुरक्षा व्यवस्था करता है।
तो देखिए, अनंत ओझा है, साफ स्थानीय विधायक हैं BJP के, कह रहे हैं कि जो लोग पत्थरबाजी किए वो सब विशेष समुदाय से हैं, उन पर एक्शन नहीं हो रहा है। जो लोग जुलूस में शामिल थे उनको पुलिस गिरफ्तार कर रही है, एक तरफा कार्रवाई हो रही है। विशेष समुदाय को खुश करने के लिए ऐसा पुलिस प्रशासन कर रही है, ये आरोप स्थानीय विधायक लगा रहे हैं। और ये भी कह रहे हैं कि जो लोग घटना में शामिल हैं उनको नहीं पकड़ा गया तो लोकतांत्रिक तरीके से जो भी कदम उठाना होगा वो BJP उठाएगी, BJP शांत नहीं बैठेगी। साथ में ये भी कह रहे हैं कि हनुमान जयंती पर जुलूस हर साल निकलती है या हर बार निकाली जाती है, इस बार भी होगी। सो हमारी मांग है कि जो लोग घटना में शामिल हैं उनको तुरंत पकड़ा जाए। कैमरा पर्सन शैलेश के साथ शशांक कुमार, ABP news, Sahibganj.